नौन वेस तो नहीं खाते पर कभी-कभी अंडा खालते हैं, क्या अपराद लगेगा? जी हाँ, अपराद नहीं, महा अपराद लगेगा, क्योंकि संतों की वाणी से मैंने सुना हैं, कि जिसको हम जनम नहीं दे सकते, तो उसको मारने का भी हमें अधिकार नहीं है, और वैसे मास, मदीरा, इन सब का सेवन करना निशेद है, और यहां तक कि लसन प्याज भी नहीं खाना चाहिए एक भक्त को, तो नौन वेज खाना तो बहुत दूर की बात है, तो यह महा पाप है, हम किसी को पैदा होने से पहले ही खा ले रहे हैं, जितने भी लोग पूछते हैं कि नौन वेज नहीं खाटते पर एक खालते हैं, तो यह अपराद नहीं, माँ अपराद में गिना जाता है, तो इसको कम कैसे किया जाएगा, देखिए, धीरे-धीरे ही हर चीज होती है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें नाम जब करना पड़ेगा, नाम का साहरा नहीं बैष्णा महामंत्रा चाप करना पड़ेगा जिस भी नाम में आपकी रुचिये वह नाम झाप करना पड़ेगा तब Gonzaga तिर भी देरे जब प्रगर्ति होगी भगवान से प्रम होगा तो तेरे देरे हमारी सारी चिज़े छूड़ जाएगी तो ऐसे ही जनरली यह प्रोसेस है तेरे देरे जब हम नाम जब करेंगे तो हमारा शुद्धी करण होगा और शुद्धी करण होगा तो यह चीज़े छोट जाएगी तो त्यान रखिए जाद सब्सक्राइब